नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का कंपेटिशन गुरू चैनल पर आज से हमारा एक नया स्रीज स्टार्ट हो रही है जिसका नाम है करेंट अफेर क्योंकि दोस्तों करेंट अफेर एक ऐसा सब्जेक्ट हो गया है कि सभी एक्जाम्स में आपको देखने को मिल जाता ह फ्रेंट्स मैंने काफी बार पुराने जतने भी एक्जाम्स हुए हैं उनमें देखा है दिल्ली प्लिस में और एक्जाम्स हुए हैं उन सभी में मैंने देखा है कि करेंट अफेर काफी हद तक अब आ रही है तो आपने करेंट अफेर की भी तैयारी करनी है तो आपने क्या डिस्क्रेप्शन में भी लिंक दिया हुआ है इस वेबसाइड पर आपको हर अभिबार को इसकी जो हम पढ़ा रहे हैं वो सारे कोसेंस आपको वीकली मतलब जो हर सप्ता हुआ जो चैनल कोसेंस होंगे वह आपको मिल जाएंगे तो आप वहां पर विजिट कर लें और वहां और मैंस के भी नोट्स आपको आपको आप अवेलेवल कराएंगे बहुत जल्दी आप एक बर विजिट करियो और देखिए वहां पर आपको कोसेंस मिल जाएंगे रेलवे के लिए जो इंपोर्टेंट कोसेंस हैं वह भी आपको लगवग 30-40 कोसेंस आपको पढ़ड़े द हो सकता है आपको चार-पांच दिन में उस वीडियो मिल जाए आपको तो आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना है दोस्तों और जो वैल आइकन है उसको जरूर आपने प्रेस करना है उससे आपको नोटिफिकेशन पर डे जबी हम करेंट अफेर की या कोई भी वीडियो अप्लोड करेंगे उसको आपको जानकरी हो जाएगी कि रेलवे में और यूपी पुलिस में कई सब्जेक्ट हैं और सब्जेक्ट्स की तयारी हम करा भी रहे हैं और सब्जेक्ट्स की भी और आपको करेंट अफेर की तयारी तो हम प पोस्ट निकली हुई है 30,000 32 जो भी पोस्ट निकली हुई है और उसके बाद बात करें हम दिल्ली पुलिस की तो दिल्ली पुलिस में भी काफी जगे निकल लेगे वाली है उसमें भी लगबग जल्दी आपको 2-4 एक-2 महिने में ही काफी 30, 35, 40,000 जगे वहां से भी आने वाल पुलिस में दिल्ली पुलिस में लेकिन हर एक्जाम में किसी भी एक्जाम में देखोगे तो इनमेंसे कोई नो कोई कुछन तो आपको जरूर मिलेंगे ये सारे कोशन से ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा इंपूटन है ठीक दोस्तों पहला कोशन कह रहा है हमसे पूछ रहा ह किस विदेशी दुईपक्षिय दोरे पर सरवादेक रन बनाने वाले कप्तान कौन है यह आपको चार ओप्सन दिये हुए ग्रेम स्मिथ विराट कोहली कुमार संगाकारा मार्टिन क्रोग इसमें जो सभी कोशन है जो ठेक आंसर है वो जो सही आंसर है वो है विराट कोहली विराट कोहली हैं, अब हम थोड़ा सा और समझ लेते हैं, विराट कोहली के बारे में, क्या समझेगे, इन्होंने जो है, उपलब्दी दक्षण अफ्री की दोरे पर तीनो फॉर्मेट, कौन-कौन से हैं, पहला फॉर्मेट है, टेस्ट वन डे, टी ट्वेंटी, टेस्ट प्ल प्राइब याद रखना है आपने i just oldum 811 बनाए ज़े इससे पहले अगर हम बात करें कहां पर इन्हों ने किया collection अफमॉर ए और फिर्या Bye दक्षण अफ्री की दोरे पर किस दोरे पर बनाए थे दक्षण अफ्री की दोरे पर इससे पहले कौन थे तो पूर्ब दक्षण अफ्री की कप्तान ग्रेम इसमित का रिकॉर्ड था अब से पहले जो इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है किसका रिकॉर्ड तोड़ा है ग्रेम इसमित ये जो आपको options मिलते हैं ये maximum एक जैसे कोशन मिलते हैं तो आपने doubt नहीं होना है अब फिलाल कौन है जुराट कोले ये तो आप भूलेंगे ही नहीं इस से पहले ग्रेम इसमित थे ग्रेम इसमित कहा केते पूर्व दक्षण अफरी की कप्तान थे पूर्व दक्षण अफरी की कप्तान थे इन्होंने 13 पारियां खेली थी 13 पारियां खेली थी और इनके जो रन थे 803 रन थे और जो इनका दोरा था देखें ग्रेट कोली का तो ये अफरी की दोरा हो गया इनका था एगलेंड दोरा एगलेंड दोरे पर सन 2003 की बात है ये ठीक है तो आपने ये याद रखना है अब एक बार इसे रिपीट करके देखते हैं किस विदेशी द्वी पक्षिय दोरे पर सरवादिक रन बनाने वाले कप्तान कौन है विराट कोली टेस्ट वन डे टी ट्वेंटी इन तीनों फॉर्मेट में इन्होंने ये रन बनाए है चौदे पारिया इन्होंने खेली चौदे पारियों में आठ सो एक तरन बनागे इनने पहला इस्तान हासिल किया किसने कप्तान ने कप्तान की बात पूच रहा है और इससे पहले विराट कोली से पहले कौन थे दक्षिन अफरीका के पूर्व कप्तान इन्होंने 13 पारियां खेली 803 रन बनाई एग लेंड दोरे पर 2003 में ठीक है अब आते हैं दूसरे कोश्चन पर दोस्तो नेक्स्ट कोश्चन है हमारा ये कह रहा है भारत में किस आईलेंड को इस्थाई बिजली ट्रापत होई जो इस्थाई बिजली है उसकी आपूरती हुई तो इसमें जो आपका आंसर आएगा एलीफेंटा आईलेंड अब दोस्तो हमने एलीफेंटा आईलेंड पढ़ लिया अब जब हम यहां तक आए हैं तो थोड़ा सा तथ्यो और जान लेते हैं क्योंकि हो सकता है इससे related कोई और question आपसे पूछ लिया जाए तो हम इसमें थोड़ा सा और समझ लेते हैं इसमें क्या है जब से देश आजाद हुआ है 70 साल में यह ऐसा पहली बार हुआ है कि आईलेंड पर किसी इस आईलेंड पर भारत में जो एलिफेंटा आईलेंड है उस पे इस्थाई बिजली की आपूरती की गई है वो 70 साल में पहली बार ऐसा हुआ है और हम बात करें यह एलिफेंटा आईलेंड है कहा अब यूनेसको के बारे में हम डेटेल में तो वीडियो दूसरी बना लेंगे यूनेसको एक दिसनस्ता है जो जैसे ताज महले हैं इनकी देखवाल करती है यूनेसको ने इसे विस्व धरुःर की माननेता दी हुई है किसको इस आईलेंड को अलिफेंटा आईलेंड को तूरिज्म जादा हो जाएगा तूरिज्म को अच्छा फाइदा होगा तूरिस्ट का क्योंकि वहां बिजली नहीं होगी तो वहां पर कम लोग जाना चाहेंगे बिजली होगी तो कोई भी जाना चाहेगा वहां भूमने के लिए और अब से पहले अब आपके दिमाग में बात आ रही होगी कि अब से पहले यहां के लोग बिजलिया कैसे प्राप्त करते थे तो वो दोस्तों सॉलर पैनल सॉलर पैनल के थिरू और जो इलेक्ट्रिकल इंजन होते हैं इलेक्ट्रिकल जर्नेटर बोलते हैं जर्नेटर के थिरू इनके थिरू बिजलिया प्राप्त कर भलाहेती अपसे पहले ठीक है और हम जानते हैं हमने बात किः गुफाओं से मशूर है तो गुफाओं कोकशी है यहूं पहले गुफाओं पहले को फाया है पहले गुफाय पांच व हिंदू के हैं है और दो कुफाएं जो दूसरे समों में है हों बुद्धिपam यानि के बहुत धर्म से रिलेटेड हैं तो यहां पर यह पांच गुफाएं हिंदुओं की है लिए इन गुफाव में हम बात करें दोस्तों तो इन गुफाव में पत्थरों की मूर्तियां बनी हैं जो हिंदु भगवान शेव को चित्रित करती है और ये 5-8 5-8 सतापदी की बात है जब ये बनाई गई थी चित्रित किया गया था इनको तो ये 5-8 सतापदी के सब्तिंग बनाई गई थी तो ये आपने याद रखना है और इसमें एक last point और आपने याद रखना है कि यह जो है यह Arabian Sagar की टुकडी पर इस्थेते हैं Arabian Sagar Arabian Sagar की टुकडी पर इस्थेते हैं तो यह आपने याद रखना है अब next question पर चलते हैं Friends आते हैं next question पर यह question कहे रहा है किसने लडाकू विमान में अकेले उड़ान भरने वाली पहली भारते महिला बनकर एतिहास रच दिया ऐसी कौन से महिला है जो एर फोर्स का जहाज होता है लडाकू विमान वो चलाया सबसे पहले हम बात करें तो उनका नाम लिख लिएते हैं अवनी चतुरवेदी अवनी चत्रुबेदी ने इससे पहली बार किया it, इससे पहले हम बात करते हैं कि जो 2015 संटा उससे पहले महिलाओν को परमीशन नहीं ती जहाज उड़ाने की जो पाइलेट बनने की जो एरफोर्स के जहाज होते हैं लड़ाओं को भिता है उसमें 2016 में कुछ महिलाओं को सलेक्ट किया गया 2016 में किन किन को सलेक्ट किया गया 2016 में हम बात करें तो एक तो सबसे पहले भावना कंट को भावना कंट को और दूसरी महिला थी मुहना सिंग मुहना सिंग इन दोनों को चुना गया और एक तीसरी थी अवनी चत्रवेदी इन तीनों को चुना गया जिन मैसे अवनी ने अकेले ऐसा किया कि विमान उड़ाया बिना किसी और के साथ लिए ये अकेले ही इन्होंने प्लेन को उड़ाया तो इन्होंने अकेले ही लडाकु विमान को उड़ाया और कहां से उड़ाया ये भी जानना बहुत जरूली है गुजरात में एक जामनगर जामनगर बेस है जो एर फोर्स का है ठीक है गुजरात के जामनगर में यहां पर एक जहाज है उसका नाम था जो लड़ा को विमान है लड़ा को विमान का नाम था जो लड़ा को विमान है उसका नाम था mig-21 bison ठीक है इस जहाज को उन्होंने सबसे पहले उड़ाया तो आपने यह याद रखना है अगर पूछे आपसे तो अवनी चत्रुवे दिये ठीक है यह अवनी चत्रुवे दिये दोस्तो नेक्स्ट कोशन आता है हमारा चौधा कोशन है हाली ही में रोमानिया के प्रधान मंत्री पद के लिए किसे चुना गया रोमानिया जो है एक देश है जिसकी राज़धानी है वियूरिका डैंसिला ठीक है और उसके बाद हम यहां की जो केरेंसी है उसकी बात करें तो यहां की केरेंसी है को केरेंसी है यहां की रोमानिया रोमानियन लिव तो दोस्तों यहां की जो केरेंसी है वो है रोमानियन लिव ठीक है हिंदी में में लिख देता हूं रोमानियन लिव यहां की जो केरेंसी है उसका नाम है हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं यह कि यह किस किस participants यो रोमादिया है कि यो किस पार्टी तो उनकी जो पार्टी है उसका नाम है उनकी पार्टी का नाम है रोमानीय रोमानिया शोशल सोशल रोमानिया शोशल डेमो क्रेडिट पार्टी ये पार्टी का नाम है रोमानिया शोशल डेमो क्रेडिट पार्टी इस पार्टी की ये पहली ऐसी महिला हैं जो पी-म बनी जो प्रैम मिनिस्टर बनी जो प्रधान मंत्री बनी ठीक है और इन्हों ने एक तो उन्होंने तेरे महिने से पहले विश्वास जीत लिया किस पे संसद पे संसद पे तेरे महिने से भी पहले उन्होंने विश्वास जीत लिया यह जो पार्टी है रूमानिया सोसल डेमोग्रेट यह ऐसी तीसरी पार्टी है जिसने तेरे महिने से पहले विश्वास जीता सं सब का ठीक है तीसरी ऐसी पारटिय ये आपने रहेखनी है ठीक है नेकस्ट कुस्टर पर चलते हैं । हम दोस्तों तो फॉस कोई रहा है भारत ने किया धनुसे वेलेस्टिक मिसाइल का सफल और यह कऑ अ ठीक है यह कब किया यह किया है टेइस फर्वरी को 23 फरवरी को दिन शुक्रबार उन्होंने सपल परिक्षण किया है इसमें क्या क्या खासियत है इसकी जो मारक सब्छमता है यह प्रत्वी से कि वेट ले जा सकती है ठीक है और इसके हम बात करें तो ये कहां से छोड़ी गई है ये देखिए ये ये करीब सुबह सुबह के वक्त तेज तारिक को दस बज कर बामन मिनट के लगवक ये छोड़ी गई थी और ये आपको मैं बता दूँ उडिशा तट से छोड़ा गया इस को नोसेना पोत द्वारा ओएखिए प fringeche cozy उडिशा के तट से उडिशा के बंगल की खाड़ी के आसपास है वहांसे इसे छोड़ा गया वढ़ा पे एक तैनात्ता पूत उसे उसे छोड़ा गया और रक्षा अनुसंधान या विक रिकास संगठन यानी के डी-र-डी-ओ drdo एक संस्ता है drdo drdo की संस्ता है जिसमें 5 मिसाल है 5 मिसाल रखी गई है और 5 मिसालों में से 8 मिसाल का नाम है क्या धनुस वेलेस्टेक जिसका अभी परिक्षड किया गया 23 नारिक को ठीक है उससे पहले पिछला जो सफल परिक्षड था वो 9 April 2015 को किया गया था 9 April 2015 को किया गया था सफल परिक्षण और जब से लगातार चेश चली रहे दोबारा जो सफल परिक्षण हुआ है वो 23 February 2018 को हुआ तो आपने याद रखना है दोस्तों next question पर आते हैं भारतिया बैंक संग की अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया यानि कि Indian Bank Association Indian Bank Association इसके दोबारा किसे चुना गया इसमें जो अध्यक्ष है उसे किसको चुना गया तो उशा अनंत सुपरमन्यम उशा अनंत सुपरमन्यम को चुना गया है ये वर्तमान में इलहवाद बैंक में MD इलहवाद बैंक में किस-किस पत्वे हैं MD के पत्वे हैं और MD भी है और CEO भी है ठीक है कौन उशा अनंत सुपरमन्यम अभी ये Indian Bank Association की अध्यक्ष भी बनी है यानि कि भारतिया Bank संग ठीक है तो आपने ये याद रखना है इसमें में ज़्यादा अब नेक्स्ट आगे नहीं बताऊंगा इसके बारे में इतना बहुत है दोस्तों नेक्स्ट कोश्चन है हमारा किस राज्य में एक जिला एक उत्पाद परियोजन शुरू की गई यानि कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडेक्ट इसकीम वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडेक्ट इसकीम लागू की गई ठीक है यानि कि किस राज्य में एक जिला एक उत्पाद एक जिला एक उत्पाद इसके हम बात करें तो ये किस राज्य में लागू की गई ये उत्तर प्रदिस में लागू की गई तीक है ये उत्तर प्रदिस में लागू की गई और इसके बारे में थोड़ा सा और शौर्ट में जल् होगा ही होगा जी स्थानी कोशल है उसका विकास तो होगा इहोगा इससे वस्तों का निर्यात भी अधिक मात्रा में लॉंच किया गया इसको 24 जनवरी को 24 जनवरी 24 जनवरी को एक चीज़ और समझ लेते हैं उततर प्रदेश को दिवस हम 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में बनाते हैं और इसी दिन इस इस दिन 24 जनवरी को ही इस स्कीम का भी उत्गाटन किया गया एक जिला एक उत्पादन को भी लॉंच करने की डेट 24 जनवरी है और उत्तर प्रदेश दिवस भी 24 तारिक को ही बनाया जाता है 24 जन लगा हो तो लाइक कर दें और वैल आइकन को दबा दें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे डेली थैंक यू दोस्तों